अपने प्यार को पाने के लिए एक लड़की प्रोश्ट्यूट बन जाती है ये स्टोरी हमारी 1600 में वेनिस की है तो उसे कोड़ीजान्स कहा जाता था क्या अब वो अपना प्यार पाप आएगी हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मुवी 1998 की डेंजरस ब्यूटी ये एक रियल स्टोरी पर बेस्ट मुवी है ये मुवी हमें उस वक्त की सिचुएशन को सोचने पर मजबूर करकर जाती है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर करतीजे अब बिना किस दरीके एक्स्पिलेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और वेनिस के कनाल से कुछ कोडिशन जाती हो हम देख सकते है सारे लोग उनके लिए दिवाने थे इस बारे में हमाई में गैरेक्टर वेरोनिका को पता चला तो अपनी फ्रेंड के साथ इन्हें देखने के लिए चली जाती है आज बहुत दिनों बात वेरोनिका की जो फ्रेंड थी उसका ब्रदर फिर से टाउन में वापस आया था उस ब्रदर का नाम था मारको मारको अपनी सिस्टर से मिला और वही पर वेरोनिका को भी देख लेता है वो से बचपन से जानता था पर अब वो बड़ी हो चुकी थी तो उसकी ब्यूटी उसे बहुत अच्छी लगती है एक दूसरे को ये दोनों बहुत अच्छे लगे थे रात में वेरोनिका ने अपनी मदर से बोचा ये शादी किस तरीके से होती है मदर ने का एक तरीके का बारगेन होता है दो फैमिलीज एक दूसरे को क्या दे सकते है इस पर ये डिपेंड करता है यावबर एक तरीके से डावरी के बार में बात चल रही थी वेरोनिका ने का कि अगर सच्चा प्यार हो तो इसमें इस तरीके की बारकेन की क्या जरूरत है वेरोनिकाओ की मदर कहती कि इस तरीके से चीज़े नहीं होती है वेरोनिकाओ को हमेशा से पढ़ना अच्छा लगता था मारकों से उसे प्यार हो गया तिसके बार में वो पोईटरी लिख रही थी उसका प्रदर ये देखकर उसे टीज करता है यही जब वो पढ़ रहा था तब ही नीचे मारु को पहुझ गया उसके लिए उगाना गाता है ये देखकर उसके पीछे पीछे वो भी नीचे आके मारु को ने उसे पोईटरी पढ़ कर सुना एक बुग उसे दी और कहा कि ये बुग तुमारे लिए है जब मैंने इसे बाइ किया था तो मुझे नहीं लगा था कि मैं तुमारे लिए बाइ कराऊ पर ये हमेशा तुमारे लिए ही थी उसे लगता है कि शायद वेरोनिका बहुत ही यंग है इन दोनों में कुछ हो नहीं सकता पर veronica उसे ही पागल समझती है इसके बात इन दोनों ने किस कर लिया veronica realize कर दिया कि यह सब करना गलत है पर इस दोनों अपने आपको रोक नहीं पाए एक राथो मारको की सिस्टर की wedding की party चल रही थी उसका महरेच एक ओल्ड मैन से कर दिया गया था वहरोनिका को यह बहुत गलत लगा पर मारको ने कहा कि उसकी पोस्ट बहुत ही बड़ी है इस वज़े से चल जाता है मारको के फादर वहरोनिका और मारको को साथ देखते हैं वह रिलाइस करते हैं कि दोनों प्यार में हैं वह मारको के पास है उन्होंने का तुम कभी भी उसके साथ शादी नहीं कर सकते हैं इस बात को जादा मत बढ़ा रात में जब दोनों एक साथ थे हैं तो मारको ने वहरोनिका को बता दिया कि हम दोनों कभी पे एक दुसरे से शादी नहीं कर सकते वेरोनिका बुश्थिये तो फिर तुम मेरी लाइफ में आये ही क्यो मारको ने कहा मैंने बहुत राय किया था अपने आपको रोकने का पर मैं रोक नहीं पाया वेरोनिका कहती है तो फिर हम एक साथ ही रहती है और मारको एक कर नहीं सकता था मारको कहता है कि मेरे एक ड्यूटी है जो मुझे निभानी पड़ेगी वेरोनिका इस बात से बहुत जादा हर्ट होगे रात में रो रही थी और उसकी मदर उसके पास आर दिया उसके बारे में सब कुछ पता था मदर गयती है उसे पाने के लिए तुम उसे शादी करो एक कंबल सरे नहीं है तुम कोर्टीजान भी बन सकती हो ये वेरोनिका को बहुत गरत लगा पर मदर ने कहा कि में भी एक कोर्टीजान हुआ करती थी तुमारे फादर ने हमारे सारे पैसे उड़ा दिया तुमारे ब्रदर को भी एक अच्छी जॉब लगनी चाहिए इस वज़े से तुमें अब अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहिए तुमें कोर्टीजान बनना पड़ेगा उसने उसे समझाया कि कोर्टीजान को बहुत फ्रीडम होता है लाबरे की एक्सेस भी तुमें मिलेगी जहाँ पर तुम सारी चीज़े पढ़ पाऊगी है उसकी मदर फिर वहरोनिका को ट्रेन करना स्टार्ट कर देती है आदमियों को किस तरीके से ही जाना है उनकी इगो को किस तरीके से पैंपर करना है इस सारी चीज़े वहरोनिका सीख लेती है मदर ने का कि हर एक आदमी को हैंडल करने का एक अलग वे होता है इसके बाद वहरोनिका रेडी थी है एक अमीर आदमी के साथ आज राद वो पार्टी पर आती है इसी पार्टी पर मार्को भी आया हुआ था उसे जब वेरोनिका के बारे में पता चलता है उसे बहुत बुरा लगा वेरोनिका आज उसे बहुत ही गलत ट्रीट करती है कहती है जैसा तुमने मुझे ट्रीट किया था मैं तुमें वैसे ही कर रहे हूँ इन दोनों को बात करता देख विरोनिका के बास वो अमेर आदमी आ गया उसे उसके साथ लेकर जाता है आज यहाँ इस पार्टे में पोईटरी चल रही थी मारको का फ्रेणी पोईटरी कर रहा था मारको सबसे कहता है कि विरोनिका भी पोईटरी कर सकती है फिर विरोनिका और मारको का फ्रेन एक दूसरे के अगेंस्ट पोईट ट्रिकर दे यह सेजन सब को बहुत अच्छा लगा था रात में वेरोनिका और वो आगमें दोनों इंटिमेट हो गए सुबाने पर वेरोनिका की मदर उसके पास आती है जो भी वैसे उसने कमाई थे इस सारे वैसे उससे दे बहुत ही कम टाइम है क्यों ना हमें एक दूसरे की कमपनी एंजॉय करें वेरोनिका भी उसके पास आई कहा कि तुम मुझे पार नहीं सकते इसमें बहुत मज़ा है वो उसे इरिटेट करकर वहां से चली जाती है आज वो मारको के अंकल के पास आई हुई थी वो पैरलाइस आज उसे फिर से इगनोर कर देती है वेरोनिका एक बहुत ही अच्छी पोईट है तो उसे फिर से एक पार्टी में बुला गया था मारको का फ्रेंड उसे बात करता है कहता है तुम अलग-अलग आदमी उसे मिलती हो इस वज़े से तो यह बहुत ही अलग परस्पेक्ट्ट जो लोग इसे पानी पाते है इनके लिए बहुत ही क्रिवल बन जाती है वेरोनिका गहती कि इसमें ही तो मज़ा है अगर तुम मुझे पा सकते है तो तुम उसे बौर हो जाते है मारको ने कहा कि मैंने जो भी किया आज तक मुझे इसका पच्छता हुआ है मैं कभी भी तु वारे में उसे बता दिया वेरोनिका गया दिये कि I hope कि तुम्हें इस शादी से बहुत फायदा हो इसके बाद मारको की शादी होगे और हम डारेक्ली हस्बन वाइफ को एक साथ देखते हैं मारको अपनी वाइफ से पुछता है तुम अपनी लाइफ से चाहती क्या हो उसकी व मारको का फ्रेंड पोएट्री करने के लिए आया हुआ था वेरोनिका की वज़े से हर्ट है इस वज़े से उसे बहुत ही बुरी चीज़े बोलता है इन दोनों ने फिर तलवार उठा ले एक दूसरे से वो पोएट्री और तलवार से फाइट करते हैं यह फाइट बढ़ती मारको का फ्रेंड वेरोनिका को मार ही डालता पर उसके पहले मारको ने उसे बचा लिया मारको फिर उसे देखने के लिए उसके घर पर आता है एक दोनों आज इंटिमेट हो गए मारको का फ्रेंड बरबाद होकर स्टीट में पढ़ा हुआ था उसके पास चर्ज का एक आद वहरुनिका कहती कि मैरा प्रोफेर्छन है, फिर वें पैसे कैसे कामाऊंगे मारकों से सब कुछ देने के लिए रैडी था पर वहरुनिका उसे मना कहती है यह कि裹ा पर जिन्दा रहना पड़ेगा अगर उसका इंटरेस्ट के अगेस्ट वार पर जाने पढ़ने वाला था मारको रियलाइस करता है कि शायद वो विरोनिका से फिर मिलना पाएगा इस वज़े से उसके पास गया वो से कहता है मुझे तुमसे कहना का कोई भी हग नहीं पर फिर भी मैं सिर्फ तुम्हें अपने लिए चाहता हूं मैं पर वहरोनिका इस बात को नहीं मानती है मारको और वहरोनिका फिर अलग अलग प्लेसेस पर गये एक दुसरे के साथ अपना टाइम बहुत ही ब्यूटिफुल स्पेंट करते हैं अगर वेनिस को बचाना है तो उन्हें पैरिस की एमपरर की जरूत है वो अपनी शिप सुने दे सकता है इससे वो वहर जीट सकते हैं तो एमपरर वेनिस में आने वाला था इसके लिए मारकों को भी बुलाया जाता है एमपरर यहावर बोच गया उसने का वेनिस की कोडिजान्स बहुत ही फेमस है मुझे सारी देखाओ इन सब कोडिजान्स में उसने वेरोनिका को बुचती है वेरोनिका उसे भी प्लीज करती है कि इससे खुश हो गया और वेनिस की मदद करने के लिए अब रेडी था इस सारी बातों से मारको अपसेट हो गया था वेरोनिका गयती है तुम अमनी वाइफ के साथ हर रोज सोते हो यह तुमारी ड्यूटी है उसी तरीके से मेरी भी यह ड्यूटी थी मारको बहुत ही हर था और इसके बाद वह वार के लिए चला गया जो भी लोग वेरोनिका के पास एस अ क्लाइंट आते है उन सारों की वाइफ ने उसे बुला लिया वो बुच थी कि हमारे हस्बंड कैसे क्या वो जिन्दा है वेरोनिका ने सब को बताया पर एक्चॉल में पूछना था कि उनके हस्बंड को इस तरह के से प्लीज कैसे कर पाती है वेरोनिका उन्हें सिखाने की कोशिश करती है पर इस पर मारको की वाइप बहुत जादा गुस्सा होगे उन दोनों की फाइट होने लग के थी पर वेरोनिका की फ्रेंड न की उसे भी बच्चे होंगे उसकी लाइफ एक केज की तरह बन जाएगी वेरोनिका कहती है पर मेरी लाइफ भी केज की तरह ही है पर उसकी फ्रेंड मानती नहीं 16th century में वेनिस में एक प्लेग आया था यही प्लेग फिर हमें मूवी में दिखाय जाता है इस प्लेग की वज चल रहा है इसके बारे में पता चलने के बाद वो डारेकल वेरोनिका के पास पोछता है वेरोनिका अभी सेफ थी उसके पास आकर उसे गयले लगा लेता है उसने कहा कि प्लीज मुझे माफ कर दो ह्यें डूनों एक दूसरी से मिलकर बहुत खुश थे इस प्लेग की वज़ से जादा पावरफुल हो चुका था तो कुछ भी कर भी नहीं सकते है वेरोनिका पर केस चला जाता है कि उसने अपने सारे क्लाइंट्स को अपने वश्च में कर लिया था उसे बताया गया कि अगर तुमने अपने सीन्स को मान लिया, तो हम तुम्हें जाने देंगे वेरोनिका जो काम करती, इस वज़े सो प्राउड थी, तो कन्फेस करने के लिए रेडी नहीं थी यहाँ कोड में हम मारको के फ्रेंड को भी देखते हैं, जिसने कोड को जॉइन किया वेरोनिका के खिलाफ वही सारी बाते बोल रहा था, मारको ने कहा कि मेरा फ्रेंड वेरोनिका को पा नहीं पाया, इस वज़े से इसका वो बदला ले रहा है, मारको का फ्रेंड गयता है, इसने मुझे भी वश्में कर लिया था इसे वज़े सारी चीज़े मैंने की थी वहरोनिका से पूछा जाता है कि तुमने इस सब किया क्यों वहरोनिका ने कहा कि मेरे वास कोई भी आप्शन नहीं था मैं शादी कर नहीं सकती थी अलग काम करना मुझे अलाओर नहीं था आज की दिन का कोट एक खतम करते हैं रात में मार को वहरोनिका से मिलने के लिए वो गयता है अगर तुम पीछे नहीं आटी तो इस लोग तुमें मार डालेंगे प्लीज वो लोग जो भी कह रहे हैं इस बात को कंफेस कर दो वहरोनिका ने कहा कि मैंने लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को लेकर कॉम्परमाइस किया है अगर मुझे पर जो भी इलजाम लगे इसे मैंने मान लिया तो मेरी सोल मेरे पास नहीं रहेगी अगली दिन वहरोनिका कंफेस कर दिये यह मेरी मदर की वज़े से मैंने सब स्टार्ट किया था पर फिर मुझे यह सब अच्छा लगने लग गया मैंने बाकी लेडिस के कंपेरिजन में एक अलग लाइफस्टैल चुनी जो मुझे अच्छी लगी मैं किसी आदमें की गुलाम नहीं बनना चाहती थी जिस तरीके से आप प्रेयर करते हो उसी तरीके से मेरा काम ही मेरे लिए प्रेयर है अगर मैं फिर भी कल्परीट हूँ तो आप मुझे सजा दे सकते हो उसे सजा होने ही वाली थी पर मार्को कोट में उट गया उसने का कि अगर एक गुनेगार है तो मैंने भी उसकी help की थी इस city में सिर्फ मैं ही उससे प्यार करता हूँ ऐसा नहीं है हम मैंसे बहुत लोग उससे किसी ना किसी वे से प्यार करते है मारको ने से सब लोगों को support करने के लिए का वेरोनिका को बचाने के लिए वोट में उसके सारे clients खड़े हो गए इन client में चर्च में का एक आदमी भी था मारको उसके बारे में बता देता उसके पहले उसने का वेरोनिका ने इतना बड़ा crime नहीं किया है हमें reconsider करना चाहिए मारको ने वेरोनिका को बचा लिया था उसे कोई भी सजा नहीं हुई मारको और वेरोनिका एक दूसरे को गले लगाते है और इसी moment पर एक movie end हो जाते है end credit में हमें बताये जाता है कि कोर्डिजान का age बाद में खतम हो गया Venice की war में जो भी लोग जखनी थे उन्हें help करने के लिए वेरोनिका ने अपना घर दे दिया था वो और मारको हमेशा एक दूसरे से प्यार करते रहे इसी के साद ये movie end हो जाते है